ओम श्यान्ति आप सबको स्वागते हैं आपको यूट्यूब चैनल सीदे सुद्ला टॉतलाइस वे दिन में और आज हम चाचा करेंगे जो कि हम इनको याद कर पाएं तो वर्दान में प्रमात्मा कहते हैं प्राप्तियों को इमर्ज कर सदा खुशी की अनुभूती करने वाले सहज योगी भवा किसी को भी याद करना तभी असान हो पाता है किसी वेक्ति को जब हम उसके करमे पड़े हुए गिफ्ट्स देखते ह उसके द्वारे लिखे हुए लेटर्स मिलते हैं या उस वेक्ति के द्वारा करीवी मीठी बाते याद आती हैं या उन्होंने कुछ हमारे ले कर दिया होता है मदद तो उस वेक्ति की याद आती है या उसके प्रती हमारा भाव जो होता है वो हलका होता है तो परमात्मा भी वह कमपेर करो कि तुम्हें क्या मिला था ताब कि तुम्हारा योग लगना मित WILL की Meditation हो न परमात्मा की याद सहज हो जाए तो बाबड़ केता है सहज यूग का आधार है मलकी easy परमात्मा को याद करना, काम करते, चलते, फिरते, उठते, बैठते, उसका आदार है स्नेहे, और स्नेह का आदार है संबंद, किसी से संबंद होगा, संबंद स्नेह वाला होगा, तो और याद आएगी, फिर बाबा कहते हैं, संबंद से याद करना सहज होता है, संबंध से ही सर्व प्राप्तियां होती है किसी भी आपका संबंध होता है तो आपको लेन दिन होती है आधन प्रदान होता है तो वो लेन दिन में ही आपको प्राप्तियां होती है कुछ संबंध होते हैं जिसमें कि आपको बहुत प्राप्तियां होती है तो वो आपको इसली यहां परवाणा तो कहते हैं, जहां से प्राप्ति होती है, मन बुद्धी वहां सहज ही चली जाती है, तो वही बेखती ही आता था जिसने आपके लिए हर घड़ी, हर सेकना को मदद करी हो, आपके लिए रहा हो, आपको हर चीज प्रोवाइड करी हो, जिब आपको जरुद प प्रेम का खाजाना दिया है, ये खाजाने कैसे मिले, जमन में स्थाथ दिन का कोर्स किया, पहला ज्यान मिला, कि आप आत्मा हो, आप शरी नहीं हो, आप कभी मरते नहीं हो, तो सबसे पहला जो डर इंसान को, इन्सेक्यूरिटी का, मर जाएंगे, क्या होगा, कैसे होगा, आगे बढ़ना है, दुनिया से इतना कंपीट करना है, दुनिया से आगे बढ़के दिखाना है, मेरी importance, मेरी value, जितना मेरे पास में दन दौलत होगी उतनी है, वो सब कुछ खतम हो जाता है, क्यों? ये पता चलता है, कि आपका सित्यत्वा ये है, कि आप एक आत्मा है, ग्यान की वज़त से, जैसे से साथ दिन का कोर्स आगे बढ़ता जाता है, और बहुत सारे questions के answers मिलते जाता है, कब आया इस दर्ती पर, क्या करना है अब, कब इस दर्ती को चोड़के उपर परमदाम जाना है, दुनिया कौन से समय में चल रही है, दुनिया में जो दुख में जल रहे हैं, उनका निवारन क्या है, गर में जो श्यांती है, उसका निवारन क्या है, सुअस्थ कैसे रहना है, खान पान क्या होना चीए, उठना, बैटना, सोना, कैसे ちेंज करने ताकि हमारे जीवन में सुक शानती बनी रहे जब ये 7 days का हमें कोर्स में इस सारा ज्यान मिलता है तब जाकर कि हमारे अदर ये सारी प्राप्तियां होती है तो परमात्मा इनी चीज़ों को याद दिला रहे है बाबा कहे रहे हैं गुणों का सुक्षान्ति, आनंद, प्रेम का खासानत दिया है जो भी भिन भिन प्राप्तियां होई है उन प्राप्तियों को बुद्धी में इमर्ज करो कि 7 days को कर्स किया, फिर आगे बढ़े और ग्यान में, घहराई में गए तो क्या-क्या प्राप्तियां होई उनको इमर्ज करो, तो खुशी की अनुभूती होगी और सहज योगी बन जाएंगे क्योंकि प्राप्तिय याद करी तो किस ने दिया इस सब कुछ क्यान किस का, अपना ने न, परमात्मा का कोशी कैसे मिली, क्यान से मिली, किस ने दिया, परमात्मा ने तो उनको याद करना असान हो जाएगा तो जिन लोग उने 7 days को कोस किया है उनको ये बात और कहरी समझ जा रही होगी जिन्होंने नहीं किया है आप जाकर कि 7 days को करें आपको भी समझ आ जाएगा कि ये कहा क्या चा रहा है और आज का ये श्रेवर्द्यन इजी के साथ में उमशन्ती